दोस्तो आज हम बात करने वाले है ओल्माक्सम टैबलेट के बारे में ओल्माक्सम टैबलेट उच्चर रक्चाप यानी हाई ब्लड प्रेशर के इलाज के लिए इस्तिमाल की जाने वाली दवा है ब्लड प्रेशर को कम करके ये भविश में दिल के दोरे और स्ट्रोक को रोपने में मदद करता है इस टाबलेट के प्रारम भी कुपचार दिल के दोरे के रोगियों में बचने की संभावनाओं को बढ़ाता है ओल मैक्स एम टेबलेट एक कॉंबिनेशन दवा है जिसमें दो एक्टिव घटक ओल में साटन और मेटू प्रोलोल हैं इस सयोजन में दोनों दवाएं ब्लड प्रेश को कम करने के लिए विभिन तरीकों से काम करती हैं साथ में मिलकर वे रक्त वहिकाओं को रिलेक्स करने, हृदय गती को कम करने और आपके हृदय के लिए पूरे शरीर में रक्पंप करना आसान बनाने में मदद करते हैं इस से ब्लड प्रेश कम होता है ब्लड में दवा का उचित लेवल बनाये रखने के लिए वोल मैक्स हैम को प्रति दिन एक निश्चित समय पर भूजन के साथ लेने की सलाह दी जाती है डॉक्तर इसे जब तक लेने की सलाह देते हैं, तब तक इसे लेते रहें भले ही आपको ठीक लगे, तो भी इस दवा को अपने आप से बंदना करें क्योंकि उच्च ब्लड प्रेश के एक्सर कोई लक्षन नहीं होते हैं अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपकी स्थिती बिगर सकती है नेमित व्यायाम के साथ सक्रिय रखना, अपना वजन घटाना और स्वस्थ डाइट खाना आपके ब्लड प्रेश को नियंत्रित करने में भी मदद करेगा इस दवा को लेने के दौरान अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें इस दवा के कुछ सामान्य साइड एफेक्ट में मिचली आना, डायरिया, दस्त, सिर्दर्द, ब्लड प्रेश घट जाना, कमजूरी, और खून में पोटेशियम लेवल बढ़ जाना शामिल है इस दवा को लेते समय पोटेशियम से भरपूर भोजन और सप्ली में से परहेज करने की सलाह दी जाती है इस से चक्कर आ सकता है, गाड़ी चलाने से बचे या बैठी हुई अवस्था से धीरे-धीरे उठें इलाज के दौरान आपको ब्लड प्रेशर, ब्लड शुगर लेवल, किड्नी फंक्शनिंग, यूरिया या इलेक्ट्रोलाइट्स लेवल की नियमित निग्रानी के लिए कहा जा सकता है तो दोस्तों ये थी ओल मैक्स एम के बारे में जानकारी अगर विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे